dictation start होगा पांच सेकंड बाद। स्टार्ट। जलवायु परिवर्तन के खतरों से निपटने के लिए दुनिया भर में किए जा रहे उपाय सतही ही साबित हो रहे हैं। ऐसा लगता है कि आसन खतरे को सामने देखकर भी बचाव के उपाय उस गति से नहीं किए जा रहे हैं जिस गति से होने चाहिए। नतीजतन ग्लोबल वार्मिंग के खतरे नित नए रूप में सामने आ रहे हैं। यूरोपियन यूनियन की कोपरनिकस क्लाइमेट चेंज सर्विस की यह जानकारी चिंता को बढ़ाने वाली है, जिसमें कहा गया है कि बीती जनवरी में दुनिया का एक साल का औसत तापमान दुनिया में किसी भी साल के बारह महीने के औसत तापमान से एक पॉइंट पचास डिग्री ज़्यादा दर्ज किया गया। एक तरह से मानव इतिहास में यह सबसे अधिक सालाना औसत तापमान दर्ज किया गया है। ऐसा नहीं है कि बढ़ते तापमान को लेकर पहले किसी ने नहीं चेताया हो। ग्लोबल वार्मिंग के कारण किसी से छिपे नहीं है। पिछले सालों में मौसम तंत्र भी प्रभावित हुआ है। गर्मी और आर्द्रता के स्वरूप में भी बहुत तेजी से बदलाव होता दिख रहा है। तमाम वैज्ञानिक शोध इस बात को लेकर चेताते रहे हैं कि यदि समय रहते हमने कोई एक्शन नहीं लिया तो आने वाली पीढ़ी को इन खतरों के दुष्परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहना होगा। कहा तो यह भी जा रहा है कि फरवरी का वैश्विक औसत तापमान भी नए रिकॉर्ड कायम कर सकता है।
पिछले साल ही संयुक्त राष्ट्र के पर्यावरण कार्यक्रम की एक रिपोर्ट में कहा गया था कि दुनिया के देशों को ग्लोबल वार्मिंग में एक फीसदी कमी लाना है तो उन्हें गैस उत्सर्जन में 28 फीसदी कमी करनी होगी। जाहिर है, दुनिया के तमाम देश गैसों के उत्सर्जन को कम करने वाली अपनी योजनाओं को सौ फीसदी भी लागू कर दें तो भी फर्क करना मुश्किल लगता है। जलवायु परिवर्तन के बड़े कारकों में एक वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ता स्तर है। ऐसे में दुनिया को स्वच्छ ऊर्जा की तरफ ध्यान देना चाहिए। सड़कों पर वाहनों की रेलम-पेल, जीवाश्म ईंधन पर हमारी निर्भरता भी इन खतरों को ज्यादा बढ़ा रही है। 2015 में पेरिस में पृथ्वी के तापमान में वृद्धि दो डिग्री सेल्सियस से नीचे रखने और इसे 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने का लक्ष्य रखा गया था, जो कि सबसे गंभीर परिणामों को रोकने के लिए आवश्यक है। इस लक्ष्य को पाने के लिए कार्बन उत्सर्जन में कमी जरूरी है। इसके लिए सभी देशों को मिलकर काम करना होगा। यूं तो पृथ्वी की जलवायु व तापमान में बदलाव स्वाभाविक रूप से होता रहता है, लेकिन यदि पर्यावरण को प्रभावित करने वाली मानवीय गतिविधियां इसी तरह से जारी रहीं तो समाधान की राह तलाशना मुश्किल हो जाएगा।
ऐसे में वातावरण में कार्बन के उत्सर्जन को बढ़ाने वाली गतिविधियां कम करनी ही होंगी ताकि हमारी पीढ़ियां सुरक्षित रहें। समाप्त। दोस्तों, इसका पीडीएफ फाइल अपने official Telegram channel study with HP Swami पर डाल रखा है।